हे गाइस, तो आज मैं आपके लिए Cypherium प्रोजेक्ट का रिव्यू करने वाला हूँ। Enterprise ready blockchain, addressing the key shortcoming of existing public blockchain infrastructures and enabling interoperability in every corner of the ecosystem. यहाँ पे गाइस अगर Cypherium की बात करूँ तो जो उनकी पार्टनरशिप है वो बहुत ही बड़ी बड़ी कंपनी जैसे कि GOOGLE और माइक्रोसॉफ्ट के साथ में है। और यहाँ पे अभी उनका टोकन सेल चल रहा है, तो अगर आप चाहो तो उनके टोकन सेल में पार्ट जरूर ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो उनका प्रोजेक्ट है वो बहुत ही बढ़िया है और यहाँ पे ये लोग काफ़ी अच्छे से ग्रो कर रहे हैं। तो गाइज अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, ताकि नेक्स्ट टाइम मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूँ तो तुरंत आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए अब हम आ गए हैं वेबसाइट के ऊपर। तो वेबसाइट के रिलेटेड सारे लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो आप उसके ऊपर क्लिक करके उसको वन बाय वन चेकआउट कर सकते हैं। तो अब सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको इंट्रोडक्शन दे देता हूँ Cypherium प्रोजेक्ट का। यहाँ पे सबसे पहले अगर वेबसाइट की बात करूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है Cypherium एंटरप्राइज रेडी blockchain. अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको उनकी ऑफिशियल कम्युनिटी मिल जाती है, तो इसको आप जरूर ज्वाइन कर लेना, तो उनका जो भी लेटेस्ट अपडेट वगैरह होगा या फिर अगर आपका कुछ भी डाउट हो तो आप डायरेक्टली उनसे बात करके सॉल्व कर सकते हैं। उसके बाद में गाइस अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बेसिकली Cypherium के बारे में बताया गया है। यहाँ पे अगर Cypherium की बात करूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है an instant ledger to process real time transaction for billions of user, a smart contract platform to enable enterprise use cases for all industries, a trusted database to connect CBDCs, digital assets and dApps around the world, an open network to enfranchise any participant or contributor, a secure vault to combat the increased threats to data privacy. तो ये आपको यहाँ पे कुछ Cypherium के बारे में पता चल जाएगा। तो ये बेसिकली Cypherium क्या है उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो आप देख सकते हैं बेसिकली यहाँ पे उसी के बारे में यहाँ पे डिटेल में बताया गया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है by providing a truly decentralized and scalable framework combined with an accessible and intuitive user interface, Cypherium lays a comprehensive foundation for developers to create ground breaking apps capable of transforming the future of business, law and enterprise solutions. उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको बेसिकली उनका एक वीडियो मिल जाता है, तो इसको आप ज़रूर चेकआउट कर लेना। तो यहाँ पे जो भी आपको Cypherium के बारे में डिटेल चाहिए वो पूरी आपको यहाँ से मिल जाएगी। उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको उनका वाइट पेपर देखने के लिए मिल जाता है, तो इसको आप ज़रूर रीड कर लेना, तो उनका जो भी टेक्निकल डिटेल वगैरह होगा वो आपको यहाँ पे पता चल जाएगा। उसके बाद में गाइस अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो यहाँ पे बेसिकली आपको यहाँ पे कुछ न्यूज़ मिल जाते हैं Cypherium के बारे में। तो अगर आप चाहो तो इन सभी को आप यहाँ पे वन बाय वन चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद में गाइस अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बेसिकली आपको मिल जाती है CBDC update, the new trillion dollar opportunity, जिसके बारे में मैं आपको आगे यहाँ पे बताने वाला हूँ। और यहाँ पे अगर उसके टूल्स की बात करूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको अलग अलग उनके टूल्स मिल जाते हैं, जैसे जैसे कि Cypherlink, Cypherium connect, Cypherium validator and Cypherium ID. और उसका यहाँ पे क्या यूज़ है वो भी आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद में गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर उनके फीचर्स की बात करूँ तो यहाँ पे लिखा है twenty four by seven three sixty five available.
ISO 222 compliant and can seamlessly be embedded with the current financial system, third party plugin module for banking system. तो बेसिकली आप देख सकते हैं गाइस यहाँ पे कुछ उनके यहाँ पे टूल्स और फीचर्स आपको मिल जाते हैं। उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो आप देख सकते हैं बेसिकली यहाँ पे जो उनकी सर्विसेज है उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है, जो कि है blockchain solution, cloud consultation and software licensing. उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो यहाँ पे कौन सी कौन सी उनकी पार्टनरशिप है वो भी आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। और उसके बाद में यहाँ पे आपको उनके कुछ लेटेस्ट न्यूज़ देखने के लिए मिल जाते हैं, तो अगर आप चाहो तो इसको भी आप यहाँ पे ज़रूर चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको उनकी ऑफिशियल कम्युनिटी मिल जाती है। तो अब मैं गाइज यहाँ से बैक चला जाता हूँ। उसके बाद में आप देख सकते हैं गाइस अगर यहाँ पे Cypherium की बात करूँ तो वो वर्क कैसे करता है। आप देख सकते हैं अगर आप यहाँ पे how it work के ऊपर जाएंगे तो यहाँ पे बेसिकली आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पे जो Cypherium है वो पूरा कैसे वर्क करता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है dual chain structure and hybrid consensus. उसके बाद गाइस अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो यहाँ पे बेसिकली क्या उनकी प्रोसेस है उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है, जो कि मेन है। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है mining in traditional proof of work protocols like Bitcoin takes on two related yet distinct functions. First, mining involves electing a leader who is responsible for generating the newest block. The second function consists of verifying the transaction data that exists within the block body. However, there is nothing inherently beneficial about using a single process to complete both of these transactions. तो आप देख सकते हैं बेसिकली यहाँ पे कुछ उनका ऐसे प्रोसेस वर्क करता है। उसके बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है Cypherium's technology separate these two processes into two distinct blockchain in order to improve the efficiency of both. An election chain chooses proof of work leaders to write new blocks, while a transaction chain uses hot swap consensus to verify the transaction data within those blocks. यानी कि यहाँ पे जो Cypherium की टेक्नोलॉजी है वो यहाँ पे टू प्रोसेस को कुछ इस तरह से यहाँ पे सेपरेट कर देता है। और उसके बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पे नीचे लिखा है building of bitcoin and ByzCoin protocol, the Cypherium blockchain is optimized for both on chain scalability and permissionless mineability through this hybrid approach to consensus. तो आप देख सकते हैं गाइस यहाँ पे अगर Cypherium टेक्नोलॉजी की बात करूँ तो कुछ इस तरह से ये पूरा वर्क करता है। उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको इमेज के थ्रू यहाँ पे बताया गया है वोटिंग कमेटी। और उसके बाद में आप देख सकते हैं अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो यहाँ पे कैसे ये पूरा वर्क करता है उसका यहाँ पे आप प्रोसेस चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं वन नंबर में यहाँ पे क्या होगा, उसके बाद में यहाँ पे टू नंबर पे क्या होगा, उसके बाद में यहाँ पे जो थर्ड प्रोसेस होगा वो क्या होगा, और यहाँ पे लास्ट में जो फोर्थ प्रोसेस होगा वो क्या होगा, उसके बारे में यहाँ पे पूरा बताया गया है। तो इससे आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पे जो उनकी टेक्नोलॉजी है वो कैसे पूरी वर्क करती है। उसके बाद में आप देख सकते हैं अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो यहाँ पे बेसिकली आपको Cypherium का क्या बेनिफिट मिलेगा उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। यहाँ पे सबसे पहले लिखा है रिड्यूस सिक्योरिटी थ्रेट्स, दूसरा यहाँ पे लिखा है faster transaction by utilizing dual action blockchain users no longer need to wait on transaction confirmation, जो कि काफी बढ़िया है। बेसिकली गाइस यहाँ पे ये लोग ड्यूअल एक्शन ब्लॉकचेन को यूज करते हैं तो यहाँ पे आपको ट्रांजैक्शन कंफर्मेशन करने का वेट करने की जरूरत नहीं है।
उसके बाद में गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है no minimum charges for smart contract, having eliminated price minimum businesses of all sizes can benefit from using this platform. और उसके बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है no fix block size, faster more adaptable processing allows the technology to scale. तो यहाँ पे बेसिकली कुछ आपको यहाँ पे ये सारे बेनिफिट्स मिल जाते हैं जो कि काफी बढ़िया है। उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है इनिशियल मेन नेट ऑफरिंग, और अगर आप उसके बारे में यहाँ पे जानना चाहते हैं उनके मेन नेट लॉन्च के बारे में तो यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हैं। तो अब मैं गाइज यहाँ से बैक चला जाता हूँ। उसके बाद में जैसे कि मैंने आपको बताया अभी यहाँ पे उनका टोकन सेल चल रहा है, तो अगर आप चाहो तो उनके टोकन सेल में पार्ट ले सकते हैं। यहाँ पे सिंपली अगर आप बाय सी पी एच नाउ के ऊपर क्लिक करोगे तो आप यहाँ पे रिडायरेक्ट कर दिए जाओगे यहाँ पे जो उनका पब्लिक टोकन सेल है उसके पेज के ऊपर। और आप देख सकते हैं यहाँ पे सबसे पहले लिखा है Cypherium public token sale, decentralised smart contracts platform for creating and connecting CBDCs, enterprise application, apps and digital assets. उसके बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर आप नीचे आते हैं तो जैसे कि मैंने आपको बताया गाइस यहाँ पे जो उनकी पार्टनरशिप्स है वो बहुत ही बड़ी बड़ी कंपनी जैसे कि है GOOGLE, RANDSTAD, उसके साथ में यहाँ पे उन लोगों का ऑलरेडी पार्टनरशिप है। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है we are one of the first blockchain companies to develop real tangible blockchain application with the world's largest internet company Google and the world's largest human resource firm and Fortune 500 company RANDSTAD. अगर आप उसके बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद में गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है our most important innovation decentralised identify layer combined with our permissionless consensus and smart contracts serve as the key foundation for future CBDC integration and other potential application. उसके बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पे नीचे लिखा है we have already shifted our focus from general consensus about thousands of TPS blockchain trilemma और sharding to real killer app which are considered the holy grail of blockchain. उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बेसिकली उनकी यहाँ पे कौन सी कौन सी पार्टनरशिप है उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया अगर यहाँ पे उनकी पार्टनरशिप की बात करूँ तो वो बड़ी बड़ी कंपनी जैसे कि I B M, RANDSTAD, Microsoft, Chainlink, Google Cloud वगैरह के साथ में यहाँ पे उनकी पार्टनरशिप है। और उसके बाद में यहाँ पे अगर हाईलाइट की बात करूँ तो यहाँ पे आपको मिल जाता है स्पीड, सिक्योरिटी एंड डिसेंट्रलाइजेशन। उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है times are changing, the biggest use case of blockchain will not be bitcoin but CBDCs. CBDC market के बारे में यहाँ पे बताया गया है। और आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है next trillion dollar market, approximately 37 trillion USD in circulation around the world in the next few years. We believe that all paper fiat currency will be digitized. Cypherium is integrating its solution to the newly realized CBDC financial system and will capitalize in the multi-trillion dollar market opportunity. और आप देख सकते हैं यहाँ पे नीचे लिखा है China has already started testing CBDCs while the European Central Bank and Bank of France are experimenting with CBDCs.
उसके बाद में गाइस अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो वही आपको यहाँ पे उनके टूल्स और यहाँ पे आपको उसके फीचर्स देखने के लिए मिल जाते हैं, जिसके बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बेसिकली यहाँ पे जो बैंक ऑफ इंग्लैंड है, यूरोपियन सेंट्रल बैंक है, उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है कि कैसे कि कैसे वो लोग यहाँ पे ब्लॉकचेन का यूज़ कर रहे हैं। उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको क्या-क्या मिल जाता है मेनली। तो यहाँ पे आपको जैसे कि मैंने आपको बताया यहाँ पे आपको स्केलेबिलिटी, सिक्योरिटी एंड डिसेंट्रलाइजेशन मिल जाता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर फीस की बात करूँ तो वो बहुत ही कम है, जो कि है लेस देन 0.1 USD। और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है इंस्टेंट फाइनलिटी। और उसके अलावा यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छी सिक्योरिटी मिल जाती है और यहाँ पे आपको डिसेंट्रलाइजेशन मिल जाता है। उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे Cypherium वर्चुअल मशीन के बारे में यहाँ पे आपको सब कुछ पता चल जाएगा। उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो आप चेकआउट कर सकते हैं यहाँ पे उनका जो मोबाइल वॉलेट है वो भी यहाँ पे जल्दी ही आने वाला है। और उसके बाद में यहाँ पे जो उनके फ्यूचर ऑब्जेक्टिव है वो भी आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। और उसके बाद में यहाँ पे अगर उनकी एग्जीक्यूटिव टीम और बिजनेस टीम की बात करूँ तो वो भी यहाँ पे आप पूरा यहाँ पे सबके बारे में यहाँ पे जान सकते हैं कि कौन से यहाँ पे उनके सीईओ है। और उसके अलावा अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको उनके एडवाइज़र देखने के लिए मिल जाते हैं। अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको उनकी डेवलपमेंट टीम वगैरह के बारे में यहाँ पे डिटेल मिल जाएगी। और अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे उनके कुछ प्रेस रिलीज है, वो आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। सिंपली आप यहाँ पे जिसके भी ऊपर जाके चेक करना चाहो उसके ऊपर आप क्लिक करके वो वाले आर्टिकल को आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो यहाँ पे बेसिकली उन्होंने कैसे टोकन को अलोकेशन किया है उसके बारे में आपको यहाँ पे पता चल जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो अलोकेशन है वो round one pre sale, public sale, कैसे कैसे यहाँ पे मार्केटिंग के लिए इन्होंने कितना रखा है, टीम रिजर्व के लिए कितना है, वो सभी आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बेसिकली आप कैसे पार्टिसिपेट कर सकते हैं, यहाँ पे जो उनका पब्लिक सेल है उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। तो अब मैं गाइज यहाँ से बैक चला जाता हूँ। तो यहाँ पे गाइज अगर सिंपली आपको टोकन को बाय करना है तो आप यहाँ पे ज्वाइन सेल नाउ के ऊपर क्लिक कर लीजिए। तो यहाँ पे टोकन सेल में पार्ट लेने के लिए सिंपली आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर देना है। यहाँ पे अगर रजिस्ट्रेशन की बात करूँ तो यहाँ पे सिंपली आपको आपका बेसिक सी डिटेल, जैसे कि आपको आपका ईमेल आईडी, पासवर्ड और यहाँ पे आपको टर्म्स को एग्री करके यहाँ पे आपको रजिस्टर कर देना है। तो ये एक बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है। तो अब मैं गाइज यहाँ से बैक चला जाता हूँ। तो आप देख सकते हैं गाइज अगर यहाँ पे Cypherium प्रोजेक्ट की बात करूँ तो यहाँ पे जो उनका कंसेप्ट है वो बहुत ही बढ़िया है और उसके पीछे यहाँ पे जो टीम वर्क कर रही है वो भी बहुत ही एक्टिव है। और उसके अलावा जैसे कि मैंने आपको बताया यहाँ पे जो उनकी पार्टनरशिप है वो बहुत ही बड़ी-बड़ी कंपनी के साथ में है। तो यहाँ पे अगर आप चाहो तो उनके टोकन सेल में पार्ट लेके टोकन को बाय कर सकते हैं और आगे जाके यहाँ पे इन फ्यूचर आपको काफ़ी अच्छा बेनिफिट हो सकता है।